टीनू एक शरारती लड़का था। उसकी शरारत से गाँव के सारे लोग परेशान थे। वह अकारण ही विद्यालय में छोटे बच्चों को पीटता रहता। कभी किसी की कॉपी, कभी किताब तो कभी पेंसिल छीन लेता। अपने साथियों को लेकर कभी किसी के बाग में घुसकर फल तोड़कर फेंकने लगता। कभी-कभी लोगों के धुले कपड़ों पर मिट्टी डालकर चपत हो जाता। टीनू की शरारत से तंग आकर लोग उसकी शिकायत करने उसके पिता के पास जाते। पिता उसे समझाने की चेष्टा करते पर वह नहीं मानता। एक दिन विद्यालय के प्रधान अध्यापक महोदय ने कक्षा से उसका नाम काट देने की धमकी दी और उसे सुधरने के लिए एक सप्ताह का समय दिया। टीनू पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ा। उसने अपनी शरारत नहीं छोड़ी। एक दिन टीनू के प्रधान अध्यापक महोदय स्वयं उसके घर उसकी शिकायत करने आए। इधर प्रधान अध्यापक महोदय और टीनू के पिताजी बातें कर रहे थे, उधर टीनू मौका देखकर वहाँ से खिसक गया। अपने मित्र मोनू को साथ लेकर वह गाँव से सटे जंगल की ओर चल दिया। जंगल की झाड़ियों में बेर फले थे और मुश्किल ये थी कि झाड़ियाँ एक नाले के उस पार थीं। नाले पर एक पुलिया बनी थी जिसके पास एक बोर्ड पर लिखा था, यह पुलिया कमज़ोर है। मोनू पुलिया के पास रुक गया, लेकिन टीनू ने कहा, चल, पार हो जाते हैं। नहीं भाई, देखता नहीं, पुलिया पर आर पार जाने के लिए एक ही लकड़ी बची है। वह भी कैसी सड़ी पड़ी है। मोनू ने मना करते हुए कहा, अरे, यह नहीं टूटेगी, चल ना, टीनू ने मोनू को खींचते हुए कहा। मोनू डरकर दो कदम पीछे हट गया और वापस घर जाने लगा। मत जा तू डरपोक, टीनू ने कहा और पुलिया की सड़ी लकड़ी पर पैर रखता हुआ निकल गया। जैसे ही वह नाले के पार पहुँचा, वह सड़ी लकड़ी टूटकर पानी में गिर गई। टीनू ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। टीनू थोड़ी देर तो मीठे बेर खाता रहा। सर्दी का मौसम होने के कारण जल्द अंधेरा होने लगा। उसने घर लौटने की सोची। घर लौटने के लिए उसे नाला पार करना था, किंतु टूटी पुलिया के कारण वह नाला पार नहीं कर सकता था। अब उसे चिंता सताने लगी कि वह वापस घर कैसे जाएगा।
उसने इधर-उधर भटक कर बहुत प्रयत्न किया, पर उसे नाला पार करने का रास्ता नहीं मिल सका। रात हो गई। जंगल में सियार और उल्लू भी बोलने लगे थे। डर के मारे वह रोने लगा, पर वहाँ उसकी कौन सुनता। इधर देर रात तक टीनू घर नहीं लौटा तो उसके माता-पिता को चिंता हुई। वे उसे ढूँढने निकले। गाँव में टीनू का कहीं पता न चला। टीनू के पिता मोनू के घर भी गए और उसे जगाकर टीनू के बारे में पूछा। मोनू ने डरते डरते सारी बात टीनू के पिता को बताई। टीनू के पिता गाँव के कुछ लोगों को साथ में लेकर जंगल की ओर चल पड़े। जंगल में नाले के नज़दीक पहुंचकर टीनू के पिता ने ऊँची आवाज़ में उसे पुकारा। पिता की आवाज़ पहचानकर टीनू झाड़ी से निकला और नाले के किनारे आ गया। रोते हुए उसने ऊँची आवाज़ में कहा, मैं यहाँ हूँ पिताजी, नाले के इस पार। टीनू की आवाज़ सुनकर एक व्यक्ति तैरकर नाले के पार गया और उसे अपनी पीठ पर बिठाकर इस पार ले आया। सर्दी और डर के मारे टीनू से खड़ा नहीं हुआ जा रहा था। उसके पिता ने उसे गोद में उठाकर गले से लगा लिया और बोले, टीनू, आज तुम्हें शरारत की सजा मिली है। अब तो शरारत छोड़ने की कसम खाओ। टीनू ने कभी शरारत ना करने की कसम खाई। इस घटना के बाद वह अच्छा बालक बन गया। इतना ही नहीं, वार्षिक परीक्षा में उसने कक्षा में प्रथम स्थान भी प्राप्त किया।